बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाए। दोस्तों, आज के कमल नंदलाल के महा उपाय में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही खास टॉपिक। जी हाँ, फागुन महीने का टॉपिक। तो आज हम आपसे बात करेंगे और आपको बताएंगे फागुन महीने में शिवलिंग के निमित्त यानी कि शिवलिंग के पास में एक दीपक जलाएं और आर्थिक समस्याओं से छुटकारा पाएं। आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, फागुन का महीना प्रारंभ होने जा रहा है। फागुन अपने आप में एक बहुत ही विशेष महीना माना गया है और ये महीना जो है भगवान शंकर, देवाधिदेव महादेव और कृष्ण को समर्पित है। फागुन जो है साल का आखिरी महीना माना जाता है, आखिरी महीना। और जितना भी हमने बनाया है, जितना भी हमने सजाया है, ये यही महीना है, अंत का महीना। फाग, फाग में देखिए राग, राग मतलब आप कितने पूरे साल में राग में रहे, ये मैटर करेगा। इस समय सूर्य जो होता है वो ग्यारहवीं राशि में प्रवेश करता है, एक्वेरियस में प्रवेश करता है, कुंभ में प्रवेश करता है और सबसे विशिष्ट महीना जाता है, महीना माना जाता है ये साधनाओं से संबंधित। ये महीना देवाधिदेव महादेव को समर्पित है और यही महीना कृष्ण को समर्पित है और दोनों ही निराकार ब्रह्म कहलाए गए। कालिका पुराण कहती है कृष्ण आद्य शक्ति का प्रारूप है और स्वयं वेदों का सार ही शिव है और सत्यम शिवम सुंदरम अगर इकट्ठा कर लिया जाए तो संपूर्ण वेद इसी में ही समा जाते हैं। तो फागुन का जो महीना है वो प्रारंभ होने जा रहा है और फागुन जो है वो 17 फरवरी 2022 बृहस्पतिवार से प्रारंभ होने जा रहा है। और विशेष ये जो महीना है ये शिवरात्रि से संबंधित महीना है। इस महीने में बड़े पर्व आते हैं। इस महीने में माता जानकी ने जन्म लिया, इस महीने में माता यशोदा ने जन्म लिया, शबरी ने जन्म लिया, इसी महीने में महर्षि दयानंद सरस्वती ने जन्म लिया, इसी महीने में विशेष रूप से महाशिवरात्रि का महापर्व आता है। इसी महीने में विशेष रूप से एक पर्व आता है फुलेरा दूज, जिसमें फूलों से भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है, विशिष्ट फूलों से। इसी महीने में विशेष रूप से नरसिंह द्वादशी आती है, मीन संक्रांति इसी महीने में होती है। चंद्रमा कुंभ राशि से मीन राशि में इसी महीने में प्रवेश करता है और इसी महीने में होली मनाई जाती है, होली का दहन होता है। इसी महीने में लक्ष्मी जयंती भी होती है। कमला जयंती नहीं, कमला जयंती दीपावली होती है, लक्ष्मी जयंती होती है और डोल पूर्णिमा भी इसी महीने में होती है। तो ये महीना बहुत खास है, हमारे साल का आखिरी महीना और संवत्सर का आखिरी महीना। इसके बाद फिर नया संवत्सर शुरू हो जाता है। देखिए, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शब्द जो फागुन है वो पूर्वा फागुनी और उत्तरा फागुनी नक्षत्रों से बना है। धर्मशास्त्रों के अनुसार फागुन माह में दोनों फागुनी नक्षत्र के आने पर पलंग और बिछोया योग्य सुंदर वस्त्र दान करना चाहिए, ये शास्त्र कहता है। इससे अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति होती है। फागुन का महीना सौंदर्य का महीना है, वसंत के बाद का महीना, और यहीं से पतझड़ शुरू हो जाता है, नए पुष्प नए पत्ते आना शुरू होते हैं। और ना ही सिर्फ अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति होती है, जो महिलाएं होती हैं उनका सौभाग्य भी जागृत होता है, और साथ ही साथ में ये महीना खास है आर्थिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए। और विशेष आपको बताऊंगा कि ये महीना सिर्फ देवाधिदेव महादेव का पर्व नहीं है महीना, ये पूरा महीना मूलतः पंच देवताओं के पूजन का विधान है। गणपति, लक्ष्मी, पार्वती, नारायण और महादेव। नारायण के रूप में श्री कृष्ण, लक्ष्मी के रूप में लक्ष्मी जयंती और गणपति, और सबसे बड़ी बात देवाधिदेव महादेव। इस महीने में कुछ विशेष उपायों से आर्थिक संकटों से मुक्ति पाई जा सकती है। इस पूरे महीने में एक विशेष उपाय ज़रूर करें आप, वो ये कि शिवलिंग के निमित्त एक चौमुखी दीपक जलाएं। एक ऐसा दीपक जिसमें चार बत्तियां लगी हुई हों, लेकिन उसका तेल जो हो वो तेल जो हो अलसी का तेल हो।
इससे राहु केतु जो हैं वो शांत हो जाते हैं और जीवन से आर्थिक समस्याएं दूर हो जाती हैं। और साथ ही साथ इस पूरे महीने में दारिद्र दुख दहन शिव स्तोत्र का अगर शिवलिंग के निमित्त पाठ कर लिया जाए तो जितनी भी आर्थिक प्रॉब्लम्स है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, कष्ट हैं, कठिनाइयां हैं, वो सारी की सारी दूर हो जाती हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही नॉलेज लेकर आपसे फिर मुलाकात होगी। देखते रहें astro tak. नमस्कार, नमः शिवाय।